नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। RAJA RAVI VARMA के बारे में आपने सुना होगा, one of the most famous painter थे नाइनटीन सेंचुरी का। इनको father of modern Indian art भी कहते हैं and he is widely known for his realistic portrayal of Indian gods and goddesses. Indian gods and goddesses के कई रियलिस्टिक पोर्ट्रेयल ये बनाए हैं। इन्होंने अपने पेंटिंग से, प्रिंट से, ओलियोग्राफ से कई सारे लोगों को इंस्पायर भी किया है। अब आप पूछोगे ओलियोग्राफ्स मतलब क्या होता है? देखिए दोस्तों, ओलियोग्राफ मतलब एक टाइप का प्रिंट है, लगेगा ये ऑयल पेंटिंग जैसा। देखिए नॉर्मली एक आर्टिस्ट एक कैनवास में अपना पेंटिंग बनाते हैं, पर ओलियोग्राफ मतलब ये ऑलरेडी प्रिंटेड होगा, ये प्रिंटेड मटेरियल को ये कैनवास में छपते हैं, इसके बाद थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन करते हैं और ऐसा लगेगा ये ऑयल पेंटिंग है। बस आपको यही समझना है, oleographs are basically prints but resemble oil paintings. मतलब अगर आपके सामने दो फोटो रख दिया जाएगा, एक बोलेगा ये ओलियोग्राफ है, बेसिकली प्रिंट है, दूसरा ऑयल पेंटिंग है, तो आप इन दोनों के बीच में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएंगे। ठीक है, मतलब इतना अच्छा मॉडिफिकेशन उस ओलियोग्राफ में करेंगे कि वो लगेगा ऑयल पेंटिंग जैसा। ठीक है, ज्यादा घुसने की जरूरत नहीं है। तो RAJA RAVI VARMA अपने ओलियोग्राफ से, प्रिंट से, पेंटिंग से लोगों को भी इंस्पायर करते थे। अब ये न्यूज में क्यों आया है दोस्तों? देखिए, कमिंग अप्रैल 6 को one of his significant paintings Draupadi Vastraharan will be going under the hammer for the first time. देखिए, RAJA RAVI VARMA का बनाया हुआ जो पेंटिंग्स है ना, ये करोड़ों रुपए में बिकते हैं जब इनका ऑक्शन होता है। अब कमिंग अप्रैल 6 को इनका one of the significant paintings Draupadi Vastraharan, photo आप इधर देख सकते हो, इस पेंटिंग का ऑक्शन होने वाला है और ऐसा एक्सपेक्टेशन है कि 15 से 20 करोड़ रुपए में ये जो कैनवास है ये ऑक्शन होगा। अब द्रौपदी वस्त्राहरण मतलब क्या है आप सबको पता है, it is a scene from Mahabharata. RAJA RAVI VARMA का जन्म अप्रैल 1848 में हुआ था इन किलीमानूर, केरला। इनके फैमिली ट्रावंकुर रॉयल फैमिली से काफी क्लोज थे। बचपन से ही ये अलग-अलग पेंटिंग्स बनाते थे, एनिमल्स का, लीव्स का, फ्लावर्स का, सोइल का। तो इनका अंकल राजा राजा वर्मा इनके टैलेंट को नोटिस किया और एंकरेज भी किया और the then ruler of Travancore Ayilyam Thirunal इनको पैटर्नाइज किया और रॉयल पेंटर रामास्वामी नायडू के नीचे ट्रेनिंग के लिए भेज दिया। इसके बाद इन्होंने डच आर्टिस्ट थियोडोर जेनसन के अंडर भी ट्रेनिंग लिया। RAJA RAVI VARMA के पेंटिंग्स लेट नाइनटीन सेंचुरी तक काफी पॉपुलर हो चुके थे। एक टाइम पर वो इतना पॉपुलर था कि इनके लिए पेंटिंग रिक्वेस्ट आते थे इंडिया में कई जगहों में से, और इसके लिए किलिमानूर पैलेस के आसपास एक पोस्ट ऑफिस खुलना पड़ा केवल इनके पेंटिंग रिक्वेस्ट रिसीव करने के लिए। He travelled across India extensively for work and inspiration. वो इंडिया में कई जगहों में ट्रैवल किया और अपने पेंटिंग से, ओलियोग्राफ से कई सारे मास्टर्स को इंस्पायर किया।
उस जमाने में इन्होंने महाराजा सयाजी राव ऑफ बड़ौदा का एक पोर्ट्रेट बनाया और 14 पुरानिक पेंटिंग्स कमीशन किया for the Darbar hall of the new Lakshmi Vilas palace at Baroda. इनके पेंटिंग में इंडियन कल्चर डिपिक्ट होते थे और महाभारत और रामायण जैसे एपिक का कई सारे एपिसोड्स का भी पेंटिंग इन्होंने बनाया, जैसे मैंने आपको द्रौपदी वस्त्राहरण के बारे में पिछले स्लाइड में बताया। He also received patronage from numerous other rulers like Maharaja of Mysore, Maharaja of Udaipur etcetera. मेरा कहने का मतलब है इंडिया भर में RAJA RAVI VARMA काफी पॉपुलर हो चुके थे। कई सारे राजा रजवाड़ों ने इन्हें अपना पेंटिंग बनाने के लिए, अपने पैलेस के लिए पेंटिंग्स बनवाने के लिए बुलाता था। जैसे RAJA RAVI VARMA के पेंटिंग्स ज्यादा पॉपुलर होने लग गए, वो दूसरे कंट्रीज में भी जाके अपना पेंटिंग एग्जीबिशन करता था। तो इन्हें 1873 में ऑस्ट्रिया का कैपिटल वियना में अपना पेंटिंग एग्जीबिशन के लिए एक अवार्ड भी मिला। इसके बाद 3 गोल्ड मेडल्स इनको मिल चुका है at the World's Columbian Exposition in Chicago in 1893। जैसे मैंने आपको पहले बोला, RAJA RAVI VARMA अपने पेंटिंग से लोगों को इंस्पायर करते थे। इसी वजह से इन्होंने 1894 में बॉम्बे में एक लिथोग्राफिक प्रेस खोला। अब आप पूछोगे लिथोग्राफिक प्रेस मतलब क्या होता है? देखिए, जहां एक सरफेस में पेंटिंग्स का प्रिंट होता है, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो, ये जो सरफेस है इसमें पेंटिंग्स जो है प्रिंट हो रहा है, हाथ से नहीं बना रहा है, प्रिंट हो रहा है। अब लिथो का मतलब क्या होता है? स्टोन होता है। उस टाइम पर कोई फ्लैट सरफेस ऑफ स्टोन पे जब पेंटिंग्स को इंस्क्राइब करता था ना, इसे लिथोग्राफी बोलते थे। ठीक है, तो इस तरह का एक लिथोग्राफिक प्रेस खोला था RAJA RAVI VARMA बॉम्बे में in 1894। The first picture printed at Varma's press was reportedly the birth of Shakuntala. Birth of Shakuntala वाला जो पिक्चर है आप इधर देख सकते हो, ये पहला पिक्चर था उनका प्रेस में प्रिंट होने वाला। Followed by numerous mythological figures and saints such as Adi Shankaracharya. Adi Shankaracharya के बारे में तो आपने सुना ही होगा। आदि शंकराचार्य का भी एक पोर्ट्रेट बनाया था इस लिथोग्राफिक प्रेस में। फिर 1901 में Ravi Varma sold the printing press to a German lithographer Fritz Schleicher. ठीक है, फ्रिट्ज श्लाइशर को इन्होंने 1901 में अपना लिथोग्राफिक प्रेस बेच दिया। And the popularity of prints in fact continue till modern times. देखिए, इनके जितने प्रिंट्स थे ना, वो आज के जनरेशन को भी इंस्पायर करते हैं। आप में से कई लोग अमर चित्रकथा पढ़े होंगे। ये अमर चित्रकथा में जिस तरह का इलुस्ट्रेशन था ना, वो सब RAJA RAVI VARMA के पेंटिंग से इंस्पायर हुआ है। तो दोस्तों फाइनली इसके साथ साथ RAJA RAVI VARMA के कुछ इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स भी हम देख लेते हैं। ये मैंने गूगल सर्च किया है, ये स्क्रीन मैंने इसलिए इंक्लूड किया, जब भी आप कोई भी टॉपिक के बारे में पढ़ते हो तो आपको अपने हिसाब से थोड़ा बहुत गूगल सर्च करना है उस टॉपिक से रिगार्डिंग। आपका मन में जो छोटे मोटे डाउट्स आएगा ना, वो तो तभी आपको क्लियर करना है। ठीक है, तो RAJA RAVI VARMA के कुछ इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स दिया हुआ है, like Shakuntala, woman holding a fruit, Hamsa Damayanti. ये जो हमसा दमयंती है दोस्तों, this is one of the most famous paintings of RAJA RAVI VARMA. तो आपसे एग्जामिनेशन में पूछ भी सकता है क्योंकि इतना न्यूज में आ रहा है।
मतलब दो तीन पेंटिंग का नाम बताएगा, आपको पूछेगा इसमें से कौन सा RAJA RAVI VARMA का नहीं है, पूछ सकता है ना। तो बस एक बार एक नजर मार देना, like Hamsa Damayanti, three comes sorry there comes Papa, Yashoda Krishna, Damayanti, Tilottama, galaxy of musicians, Ahalya, reclining Nair lady, Vishwamitra, Adi Shankaracharya, Menaka Shakuntala, stolen interview. तो ये सारे इंपॉर्टेंट आर्ट वर्क है RAJA RAVI VARMA के। और एक गूगल सर्च करना है दोस्तों आपको, famous painters in Indian history. देखिए पेंटिंग के बारे में हमने इतना कुछ डिस्कस किया है, तो फेमस इंडियन पेंटर्स कौन-कौन थे ये भी मालूम करते हैं, बस आप नाम ध्यान दीजिएगा, ठीक है। एम एफ हुसैन के बारे में तो आपने सुना ही होगा, काफी कंट्रोवर्सीज भी आया है इनके पेंटिंग्स को लेके। RAJA RAVI VARMA of course, Amrita Shergill, S H Raza, Tyeb Mehta, Francis Newton Souza, Nandalal Bose, Satish Gujral, Jamini Roy, Rabindranath Tagore obviously, फिर अवनींद्रनाथ टैगोर, वसुदेवो एस गायतोंडे। तो ये सारे फेमस इंडियन पेंटर्स थे, नाम बस आप ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको इस वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.